वेलेंटेस यहां कैंसर को मात देने में पूर्टेह सक्षम, रेजिडेट, टोमो थेरेपी मशीन से इलाज किया जाता है टोमो थेरेपी कैंसर रोग्यों के लिए किसी वर्दान से कम नहीं कैंसर मरीजों के लिए समर्पित, उत्री भारत का एक मात्रू हॉस्पिटल उत्तर प्रदेश के श्राम कल्यान परिशत के निवर्तमान अध्यक्ष और भाचपनेता सुनिल भाराला को धमकी दिलाने वाले मारूफ को हैदराबाद से ग्रपतार कर लिया गया है वह हापुड के रहने वाले अपने दोस्त के यहां चुपा हुआ था पुलिस ने इस पर 50,000 रुपे का इनाम भी घोशित कर रखा था मेरट पुलिस उसे लेकर बीती राथ हैदराबाद से फ्लाइट द्वारा मेरट आ चुकी है इससे पूर पुलिस इस मामले में नोचंदी के करिम नगर निवासी अतीब ठाकूर रिहानी अली निवासी ओखला जाकिर नगर थाना जानिया नगर दिल्ली और कासिव खान निवासी जोगा भाई एक्स्टेंशन दिल्ली को गरफतार का जेल भेच चुकी है मेरट के वरिष पुलिस अधिक्षक रोहित सज्वान ने आज यह जनकारी दी इसी वेचना के तहट जो चौथा व्यक्ति है डॉक्टर मारूफ उसको पुलिस के दौरा है घरवाद से ग्रफतार किया गया है जिसको नियमन नुसार पूस्ताच की जा रही है और उसके अधार पे नियालाय में प्रसुत किया जाएगा उनके ओपर पचास दार रुपर क प्रचास दार का जो इनाम है वो घोशित किया गया था और इस पूरे प्रकरण में अभी पूस्ताच की जा रही है कुछ ऐसे तरह बतायागे है अभीरत के दौरा जिदकी जिनकी गहनता से वेचणा की जा रही है उनकी सचाई का पता किया जा रहा है और उसकी आधार पर इस बारे में आज फर्स्ट बाइट ने भाजपा नेता सुनिल भाराला से यह बात की अब तो यह जानकारी में है नहीं पुलिस उस पर काम कर रही है अब पुलिस उसे मेरट ले आई है और स्स्पी ने प्रेस कॉन्फेंस भी की है उसको पेश करते हो जी आपकी जानकारी में है नहीं मेरी जानकारी में नहीं है अभी ना मुझे कोई अवगत कराया गaya भी मेरी वारता नहीं हुई है पुलिस जो करवाई कर रही ऑगी अच्छा होगी, सरकार के संग्यान में सब चीशे है अच्छा, मारूफ नहीं करवाया था ये सारा पूरा प्रकण अब ये जानकारी तो पुलिस को बतानी पड़ेगी पुलिस से हम अभगत होंगे सब चीज आएंगे तो सब बाते होंगे भी बाहर हैं इस समय ठीक है मंध्रेगे ठीक है ओगा